TV industry के मोस्ट चार्मिंग अभिनेताओं की बात की जाए तो उसमें Mohsin Khan और Zain Imam का नाम शामिल ना हो, ऐसे कैसे हो सकता है? दोनों ही अभिनेता काफ़ी ज़्यादा smart और handsome है। साथ ही एक आलिशान घर के बेटे भी हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ये दोनों न सिर्फ़ एक आलिशान घर के बेटे हैं, बल्कि एक आलिशान ससुराल के होने वाले दामाद भी हैं। जी हाँ, इन दोनों का होने वाला ससुराल काफ़ी ग्रैंड है, पर क्या आप जानते हैं कि दोनों में से किसका ससुराल है सबसे ज़्यादा आलिशान? अगर नहीं तो कोई बात नहीं। आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको इन दोनों ही अभिनेताओं के ससुराल से रूबरू कराने वाले हैं और ये भी बताने वाले हैं कि आखिर इन दोनों में से किसका होने वाला ससुराल है सबसे ज़्यादा आलिशान। मगर उससे पहले आप हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सबसे पहले बात करते हैं ये रिश्ता क्या कहलाता है में कार्तिक का किरदार निभाकर मशहूर हुए अभिनेता Mohsin Khan के आलिशान ससुराल के बारे में। तो आपको बता दें कि जिनसे ये शादी करने वाले हैं उनका नाम है Shivangi Joshi, जो कि काफी अमीर है, इसलिए उनका घर यानी कि इनका होने वाला ससुराल भी काफी आलिशान है। जी हाँ, आपको बता दें कि इनके होने वाले ससुराल में चार बेडरूम हैं, जिन्हें इनके ससुराल वालों ने ब्लू कलर के पेंट से पेंट करवाया है। साथ ही मॉडर्न पेंटिंग से paints और मॉडर्न आर्ट के पेंट से पेंट करवाया है। इसी के साथ इनके आलिशान ससुराल में मॉडर्न किचन भी है, जिसमें हर तरह की फैसिलिटी उपलब्ध है। वहीं इनके आलिशान ससुराल में एक बड़ा सा living area भी है, जिसमें खूबसूरत sofa set, imported vase, मूर्तियां, paints और झूमर से सजाया हुआ है। वहीं इनके इस living area में बड़ा सा dining table भी है, जो कि इनके ससुराल को complete look देता है। इसी के साथ इनके आलिशान ससुराल में सारी सुख सुविधाएं उपलब्ध हैं। अगर बात करें इनके इस आलिशान ससुराल की शोभा बढ़ाने वाली लग्जरी गाड़ियों के बारे में, तो आपको बता दें कि इनके ससुराल वालों के पास ऑडी, जैगवार और लैम्बोर्गिनी जैसी बड़ी-बड़ी महंगी कार्स हैं, जिनकी कीमत लगभग 90 लाख से 1 करोड़ तक की है। वहीं अब बात करते हैं जल्द ही फना इश्क में मर जावा सीरियल में सिरफिरे आशिक का किरदार निभाते हुए नजर आने वाले अभिनेता Zain Imam के बारे में, जो सीरियल में एक सिरफिरे मगर रईस बिजनेसमैन के तौर पर दिखाई देने वाले हैं। पर अगर बात करें इनके होने वाले ससुराल के बारे में, तो आपको बता दें कि खबरों के मुताबिक ये नामकरण की अपनी को एक्ट्रेस आदिति राठौर से शादी करने वाले हैं, जिसके बाद ये एक आलिशान ससुराल के दामाद बन जाएंगे, जिसे काफी क्लासी तरीके से डिजाइन करवाया गया है, जिसमें हर तरह की फैसिलिटीज उपलब्ध कराई गई है। बेडरूम से लेकर living area तक काफी यूनिक इंटीरियर डिजाइन से डिजाइन किया गया है। वहीं बात करें इनके ससुराल के गार्डन के बारे में, तो वो तो इतना प्यारा है कि हर कोई यहाँ पर बैठकर अपना ज्यादातर समय बिताना पसंद करता है। वहीं इनके ससुराल का फर्नीचर भी इम्पोर्टेड है, क्योंकि इनके ससुराल वालों ने उसे विदेश से मंगवाया है।
तभी तो इनका ये ससुराल दिखने में इतना ज़्यादा आलिशान है और ग्रैंड नज़र आता है कि सबकी आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। अंत में बात करते हैं इनके आलिशान ससुराल में मौजूद लग्जरी गाड़ियों के बारे में। तो आपको बता दें कि इनके पास टोयोटा, हुंडई और मर्सिडीज बेंज जैसी कार है, जो इनके आलिशान ससुराल की शोभा बढ़ाती है। अगर बात की जाए कि इन दोनों अभिनेताओं में से किसका ससुराल है सबसे ज़्यादा आलिशान, और कोई नहीं बल्कि ये रिश्ता क्या कहलाता है से मशहूर हुए अभिनेता Mohsin Khan हैं, जिनका ससुराल इतना ज़्यादा आलिशान और ग्रैंड है कि क्या ही कहे। तो दोस्तों, आपको इन दोनों अभिनेताओं में से किसका ससुराल सबसे ज़्यादा आलिशान लगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही ऐसी ही खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।